सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज दोपहर 12 बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। आज प्रमोशन की लिस्ट भी दिखाएंगे और उसके अलावा बहुत से सरकारी आदेश इस वीडियो में दिखाएंगे, तो प्लीज बहनों वीडियो को पूरा देख करके जाना। बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। आप देख सकती हैं महानिदेशक स्कूल शिक्षा एवं राज्य परियोजना निदेशक कार्यालय से 8 फरवरी को एक ये लेटर जारी किया गया है विजय किरण आनंद जी की तरफ से। उन्होंने उत्तर प्रदेश के सभी जिलों के बेसिक शिक्षा अधिकारियों को भेजा है लेटर, जिसमें कि कहा है कि प्री प्राइमरी शिक्षा के अंतर्गत को लोकेटेड जो आंगनबाड़ी केंद्र हैं उनमें फर्नीचर, शिशु डेस्क और आउटडोर प्ले मटेरियल और चहक कार्यक्रम के अंतर्गत क्रय की गई जो टीएलएम सामग्रियां हैं उनका सीडीएफ प्रेरणा पोर्टल पर अपलोड करवाओ, जिसके बारे में बोला गया है। तो एक ये नया नया लेटर है, नई नई जानकारी है, देखते हैं इसमें और उन्होंने विस्तार से क्या बात की है। उन्होंने लिखा कि महोदय आप अवगत हैं कि प्री प्राइमरी शिक्षा समग्र शिक्षा के अंतर्गत को लोकेटेड वाले आंगनबाड़ी केंद्रों में इक्कीस हजार सात सौ इक्यानवे में फर्नीचर के लिए, जिसमें शिशु डेस्क है, फॉर्म मैट है, 545 को लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्रों में आउटडोर प्ले मटेरियल के क्रय के लिए है। और यहां पर आप देख सकते हैं एक लाख ग्यारह हजार पांच सौ निन्यानवे प्राथमिक और कंपोजिट विद्यालयों में जो चहक कार्यक्रम है उसके अंतर्गत जो टीएलएम सामग्रियां हैं उनका क्रय किए जाने के निर्देश राज्य परियोजना कार्यालय द्वारा प्रेषित किए गए हैं। उक्त के संदर्भ में फर्नीचर, शिशु डेस्क, आउटडोर प्ले मटेरियल और चहक के अंतर्गत जो टीएलएम है इन सामग्रियों संबंधी डीसीएफ प्रेरणा पोर्टल पर संबंधित विद्यालय के प्रधानाध्यापक के द्वारा अपलोड किया जाना है। उक्त का अनुश्रवण नोडल शिक्षक संकुलन द्वारा करते हुए 28 फरवरी 2023 तक पूर्ण कराया जाना है। अतः आपको निर्देशित किया जाता है कि संलग्न यूजर मैनुअल के अनुसार को लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्र युक्त विद्यालय के प्रधानाध्यापक इनका अभिमुखीकरण जिला समन्वयक प्रशिक्षण और आपके एमआईएस एवं खंड शिक्षा अधिकारी इनके द्वारा कराते हुए डीसीएफ अपलोड कराने का कार्य निर्धारित समयावधि में पूर्ण कराना सुनिश्चित करें। विजय किरण आनंद जी, राज्य परियोजना निदेशक समग्र शिक्षा उत्तर प्रदेश से एक ये लेटर उत्तर प्रदेश की आंगनबाड़ी बहनों जारी किया गया। बढ़ते हैं आगे अगली जानकारियों की तरफ। आप देख सकते हैं मीना बहन है बहराइच से, उन्होंने जिला कार्यक्रम अधिकारी जो बहराइच के हैं उनके द्वारा जारी एक लेटर को भेजा है जो 8 फरवरी को समस्त सीडीपीओ लोगों को बहराइच में खास तौर पर चित्तौरा के जो सीडीपीओ हैं उनको यह लेटर भेजा गया, जिसमें लिखा गया है कि 3 फरवरी में जो लेटर निकला था जिसमें आंगनबाड़ी बहनों का आंगनबाड़ी से सुपरवाइजर के पद पर प्रमोशन होना था, उसमें जो अभिलेखों के सत्यापन कराए जाने थे उसी के संबंध में उन्होंने कहा है कि परियोजना के अंतर्गत सुपरवाइजर यानी मुख्य सेविका पद चयन के लिए चिन्हांकित आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों का निम्नलिखित यहां पर नाम दिया गया है और सामने इनका जन्मतिथि है, आंगनबाड़ी केंद्र का नाम है। मैं एक एक करके बहनों के बारह बहनें हैं, इनका नाम बताना चाहूंगा। ये बहनें जो हैं बहराइच जिले की हैं। श्रीमती लालती देवी, श्री शिवहरी मौर्य पति या पिता जो भी इनके रिलेटिव हो, बारह सात उन्नीस सौ सड़सठ डेट ऑफ बर्थ है और सहने वाजपुर वगैरह इनका आंगनबाड़ी केंद्र है। मुझे लगता ऐसा प्रतीत होता है कि मैं बहराइच का लिस्ट पहले दिखा चुका हूं, शायद दोबारा से मेरे पास ये भेज दी गई है। श्रीमती मैनावती हैं और जो है अलख राम इनके रिलेटिव हैं, उन्नैसा में इनका केंद्र है। श्रीमती सुशीला पाल हैं, श्री मेही लाल इनके रिलेटिव हैं, सलारपुर में इनका केंद्र है। श्रीमती नीना मिश्रा हैं, मूलचंद्र मिश्रा इनके रिलेटिव हैं, मोहरना वगैरह में जो है इनका केंद्र है। श्रीमती सरला देवी हैं, रामनाथ पाठक रिलेटिव हैं, मुसगढ़ा वगैरह में इनका जो केंद्र है। श्रीमती कनक कुमारी हैं, अमृतलाल वर्मा रिलेटिव हैं और कुंवरे मऊ वगैरह में इनका आंगनबाड़ी सेंटर है। श्रीमती यशवंती देवी हैं, अंबिका प्रसाद रिलेटिव हैं, कुम्हारनपुरवा वगैरह में केंद्र है। श्रीमती जगरानी है, मनसाराम यहाँ पर रिलेटिव हैं, कमोलिया में इनका सेंटर है और श्रीमती मीना कुमारी हैं और आज्ञाराम इनका रिलेटिव का नाम है। भेटिया में इनका सेंटर है। कृष्णावती हैं, शिवकुमार रिलेटिव हैं, बड़ा गांव में सेंटर है। श्रीमती मुक्ता देवी हैं, जगत राम रिलेटिव हैं, छावनी सरकार में इनका आंगनबाड़ी सेंटर है। इंदिरा देवी हैं, लखन सरोज यानी राम लखन सरोज रिलेटिव हैं, महिसाबाद वगैरह में इनका केंद्र है। साथ ही नीचे इनके लिए लिखा गया है कि उक्त आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों से उनके शैक्षणिक जो समस्त प्रमाण पत्र हैं, जाति है, विकलांगता है, स्वतंत्रता संग्राम संग्राम सेनानी वाला अगर लेटर है, तो ये सारी चीजें जिस भी कैटेगरी में है, जो जो उनके प्रमाण पत्र हैं, तो उन सबको अपना प्राप्त कर लो, उनकी डबल डबल प्रतियां ले लो, उनको स्वप्रमाणित करवा लो, उनका हस्ताक्षर करवा करके, और इस तरीके से वहां पर फिर इनको इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बाद में किया जाएगा। तो तिथि अलग से बताई जाएगी। तो मुझे लगता है ये लेटर मैं पहले बता चुका हूं, अगर नहीं भी बताया था तो आज आपने देख लिया। कुछ और भी जिलों के प्रमोशन लिस्टें मैंने कुछ कल और परसों में दिखाई हैं, अगर आप लोगों ने नहीं देखी तो उनको देख लेना। इधर बात कर लेते हैं, एक बहन और है, इन्होंने भी एक लेटर भेजा और इन्होंने लिखा, सुधांशु बेटा मैं आगरा से हूं और 8 जून को ये मेरे वहां प्रमोशन लेटर आया था, अब इस नई सूची में मेरा वहां पर नाम नहीं आया है, बेटा मुझे कुछ बताओ। इस तरीके से उन्होंने एक ये लेटर भेजा आगरा में डीपीओ महोदय का 8 जून 2022 को एक ये लेटर जारी था साहब यादव जी का, और उन्होंने बरौली अहीर आगरा जो परियोजना पड़ती है वहां पर एक ये लेटर जारी करके भेजा, जिसमें लिखा कि जनपद का नाम आगरा है, आंगनबाड़ी कार्यकर्ती का नाम सुधा यादव है, केंद्र और ग्राम का नाम सेमरी है, अभियुक्ति में एक अदद प्रार्थना पत्र ऐसे करके लिखा है और नीचे लिखा गया कि कार्यकर्ती के अभिलेखों का सत्यापन कर आंगनबाड़ी कार्यकर्ती से सुपरवाइजर के पद पर पदोन्नति के लिए पूर्व निर्धारित प्रारूप पर सूचना नौ छह दो हज़ार बाईस को कार्यालय प्रस्तुत करना सुनिश्चित करें, जिससे समयानुसार सूचना शासन को प्रेषित की जा सके। तो ये किए लेटर डीपीओ महोदय ने आपके वहां के सीडीपीओ को ये भेजा था उस टाइम पर, और यहां पर आप देख सकते हैं सुपरवाइजर पद पर पदोन्नति के लिए यह मैटर था। अब इस बारे में भाई नई लिस्ट में नाम क्यों हटाया गया इसकी जानकारी मुझे तो नहीं है। आप सब बहनों से मैंने इसीलिए कहा है, जिनको अगर ऐसा कुछ जानना है तो अपने जिले के अधिकारियों से ही वो संपर्क कर लें और उनसे पूछें कि किस बेस पर उनका नाम हटा है, तो ये चीजें वही आपको बता सकते हैं। ये रेशमा बानो बहनें गोंडा से आती हैं। गोंडा में आप देख सकते हैं आधार के बिना लाभार्थी नहीं पा सकेंगे पोषाहार, एक ऐसा आर्टिकल प्रकाशित हुआ है हिंदुस्तान में। अब ये गोंडा का मैटर है, फरमान एक नया नया है। फरमान में दरअसल है कुछ नहीं, मैंने आपको पहले भी बता रखा है, सरकारी लेटर भी विभाग का दिखाया कि आपका पोषण ट्रैकर पर लाभार्थियों का फीडिंग करना, उनका सत्यापन आधार का करना, इसीलिए आधार जरूरी है। तो आधार सत्यापित लाभार्थी होंगे, पोषाहार तभी आएगा, इस वजह से ये पूरा मैटर एक दूसरे से जुड़ा है। अब गवर्नमेंट ऑफ यूपी की अगर हम बात करें तो कल उत्तर प्रदेश सरकार ने एक ट्वीट किया कि जो दिग्गज उद्योगपति हैं इनकी मौजूदगी में उत्तर प्रदेश सरकार को 32 लाख करोड़ रुपए का निवेश मिला है। पूर्वांचल और बुंदेलखंड में उद्यम लगाने के लिए बड़ी संख्या में निवेशकों ने अपनी इच्छाएं जताई हैं, जिसको लेकर के एक ये आर्टिकल निकला है। मुकेश अंबानी, बिरला जैसे दिग्गजों की मौजूदगी में मिला यूपी को 32 लाख करोड़ का निवेश। अजय त्रिवेदी का यह आर्टिकल है लखनऊ से, और इसी को उत्तर प्रदेश सरकार ने अपना ट्विटर से ट्वीट किया। दुनिया भर में 16 देशों के 21 शहरों में किए हैं रोड शो। इस तरह से कि पूरा मैटर सामने आया। तो उत्तर प्रदेश को 32 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा के निवेश प्रस्ताव मिले हैं। तो आगे यानी जो भी बिजनेसमैन है वो अपना निवेश लगाएंगे, यूपी में निवेश कर रहे हैं, तो इससे क्या होगा, यूपी का विकास होगा। तो ऐसे में यहां पर आप देख सकते हैं, जिसमें दे, देख सकते हैं रिलायंस समूह के मुकेश अंबानी ने अगले चार सालों में उत्तर प्रदेश में पचहत्तर हजार करोड़ रुपया और जो है यहां पर कुमार मंगलम बिरला ने पचास हजार करोड़ रुपया इतना इतना निवेश की उन्होंने घोषणा की है। ऐसे ही काफी और भी लोग हैं जिन्होंने अपना अपना जो है एमओयू वगैरह दिया है, उस पर यानी हस्ताक्षर करवाए हैं। और इस तरह से आगे ये रोजगार को लेकर के शायद कुछ ना कुछ देखने को मिले। एक चीज हमेशा ध्यान रखना, लोग उंगलियां तो एक तरफ से उठाते हैं बिजनेसमैनों पर कि फलाने को कर्ज दे दिया गवर्नमेंट ने, ये दे दिया, लोन माफ कर दिया, वो कर दिया, लेकिन एक बात और ध्यान रखना, ये जो हम लोग हैं सैलरी कहां से चलती है, अगर आप देखें ध्यान दें तो भाई बिजनेसमैनों के द्वारा जो बड़े बड़े हैं जो टैक्स भरते हैं उससे बहुत कुछ चलता है। हम अगर बिजनेसमैन गायब हो जाए अपने देश से, यही जो बड़े बड़े हैं अंबानी है, अडानी है, अगर ये गायब हो जाए, मैं यकीन आप जो पढ़े लिखे वो समझते हैं अर्थव्यवस्था कहां जाएगी भारत की, वो आप जो अनुमान भी नहीं लगा सकते कैसी क्या दशा होगी सबकी। तो वो चीजें हैं, क्योंकि अगर अब देखो इसमें यह भी है बहुत से लोग अपना टैक्स चुराते हैं या जो भी करते हैं, ऐसी भी समस्याएं आती रहती हैं। तो देखो एक ही थाली में वो कहते हैं ना कि चट्टे बट्टे होते हैं, तो जिसकी जो सरकारें आती तो थोड़ा बहुत भैया एक दूसरे को वो समझते करते रहते ही हैं। अब देखो सरकारें इसीलिए कहा जाता है कि बिजनेसमैन चलाती हैं, रीजन वही है पैसा।
और वही इकोनॉमी को मजबूत करते हैं। और देश के लिए चाहिए क्या? इकोनॉमी चाहिए मजबूत। अगर देश के पास पैसा होगा और पैसा आएगा भैया बिजनेसमैनों से। अब हम जैसे गरीब लोग अगर कहां से क्या भरें, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम लोगों का कोई योगदान देश में नहीं रहता। ऐसी भ्रांतियां भी मन में ना पैदा करें। हम लोग भी अपना जो है, जो भी जिससे बनता है वो देते हैं, वो बस दिखाई नहीं देता। हम लोग जो दे रहे हैं वो इनडायरेक्ट जो है कर बोला जाता है, यानी जो है अप्रत्यक्ष कर जिसको बोलते हैं, हम लोग वो पे करते हैं, इसीलिए हमारा कोई मोल नहीं। वो लोग इकट्ठा देते हैं, डायरेक्ट कर देते हैं, इनकम टैक्स के दायरे में जो आता है वो भरते हैं, तो वो उनका दिखता है कि बिजनेसमैन में फला फला इतना दिया और ये सब चल रहा वो चल रहा। हम लोग साबुन सोडा माचिस तेली कुछ भी ले लो, एक्स वाई जेड खाने किराने कोई भी सामान ले लो, हर चीज पर हम लोग टैक्स भर ही रहे हैं। थोड़ा बहुत कर लग के ही आता है। जो एक्चुअल लागत होती है किसी भी प्रोडक्ट की वो कम होती है, उस पर फिर टैक्स लग जाते हैं, उसीलिए बढ़ करके मिलता है। कुछ भी आप खरीद लो, जो एमआरपी होती है उसमें टैक्स इंक्लूड करके आपको देते हैं, तो हम लोग भी टैक्स भरते हैं, ऐसा नहीं, लेकिन वो इनडायरेक्ट होता है। और जो इनडायरेक्ट है वो कहते हैं ना कि जो दिखता है वही बिकता है, तो जो दिख रहा है वही सबको भाई दिख रहा है, वही बिक रहा है। और इसीलिए हम लोगों की कोई सुनने वाला नहीं। गरीब जनता ब्याज भी लेने जाए तो 75 सवाल, बड़ा बड़ा बिजनेसमैनों को हजार हजार करोड़ों का सरकारें लोन भी दे देती हैं, क्योंकि वो जानते हैं उनको देंगे तो वही निवेश करेंगे, रोजगार फैलाएंगे और कुछ करेंगे अगर वो, तो वो पैसा में पैसा बनाएंगे और जाहिर सी बात है तभी कुछ और यहां पर इकोनॉमी ग्रोथ होगी। ये चीजें हैं। तो सारे मैटर को अपने बुद्धि का विकास करके चारों क्षेत्रों को सोच करके चीजों को आपको जो है फिर अपना डिसाइड करना होता है। ये नहीं कि कोई किसी फलाने ने कुछ कह दिया बस उसी पर हम अमल करने लग गए। अब देखो, लाडली लक्ष्मी क्लब गठन का आदेश दिया गया है। मैटर मुझे लगता है ये एमपी का है। ऐसे में आप देख सकते हैं कि बालिका जन्म के प्रति जनता में सकारात्मक सोच हो, लिंग अनुपात में सुधार आए, बालिकाओं की शैक्षणिक स्तर में सुधार आए, स्वास्थ्य की स्थितियों में सुधार आए, उनके अच्छे भविष्य की आधारशिला रखी जाए, इसीलिए लाडली लक्ष्मी योजना मध्य प्रदेश में लागू की गई। लाडली बालिकाओं की उच्च शिक्षा सुनिश्चित करने, रोजगार और कैरियर मार्गदर्शन प्रदान करने और बालिका शिक्षा सुरक्षा, पोषण, एनीमिया, स्वास्थ्य, महामारी स्वच्छता, बाल अत्याचार विभागीय कार्यक्रम, ऐसे तमाम जो है यहाँ पर जैसे भागीदारी हो गया, इन सब चीजों में साला त्यागी बालिकाएं, उनका पूरा जो है साला में प्रवेश करवाना, यानी स्कूल में एडमिशन कराना, दाखिला कराना, तो ये सारे कार्यक्रम इसलिए सब चलाए जाते हैं। बाल विवाह पर रोक लगाई जाए, कार्यक्रमों के लिए जागरूकता फैलाई जाती है, ये सारी चीजें होती है ताकि इनका उत्थान हो। ग्राम स्तर पर लाडली क्लब की बैठक होगी, प्रत्येक माह में चतुर्थ मंगलवार को आयोजित कराई जाएगी। एक ये प्लस पॉइंट है। अध्यक्ष का कार्यालय एक वर्ष के लिए होगा और एक वर्ष के पश्चात पुनः अध्यक्ष का नामांकन परियोजना के अनुसार अनुमोदन से किया जाएगा। तो लाडली क्लब अध्यक्ष सदस्य गठन के में जो भी लोग हैं उनके नाम देख सकते हैं। अध्यक्ष एक बनेगा, महिला पंच आशा एएनएम से जो विशेष आमंत्रित एक सदस्य होगा, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता समन्वयक बनाई जाएंगी। सदस्य कक्षा छह से आठवीं की लाडली बालिका भी एक होगी। बाकी सदस्यों में सब सदस्य सदस्य करके ऐसे दिए तो टोटल चौदह लोग इसमें हिस्सेदार यानी यूं कह सकते हैं कि इसमें शामिल होंगे। राधा बहन है मध्य प्रदेश से, जिनके द्वारा एमपी से एक ये जानकारी भेजी गई। साथ ही एकीकृत बाल विकास परियोजना अशोकनगर ग्रामीण जिला अशोकनगर से भी एक ये लेटर आया। महिला का नाम, क्रम संख्या, निवास का पूर्ण पता, जन्म तिथि और महिला बालिका का स्वयं के नाम से बैंक खाता है कि नहीं, महिला बालिका का स्वयं के नाम से बैंक खाता है तो अंकित करें, बैंक खाता क्रमांक, आईएफएससी कोड, बैंक का नाम, बैंक खाता आधार से लिंक है अथवा नहीं, यदि बैंक खाता आधार से लिंक है तो उसका आधार नंबर क्या है। तो एक ये भी हमारे पास जो है प्रारूप देखने को मिला है। ऐसे एक अलग से ये प्रारूप आया, बालिकाओं से जुड़ा हुआ ही मैटर पूरा है, खाता संख्या वगैरह वगैरह इसमें सब लिया जा रहा है, जन्म तिथियां वगैरह भी इसमें भरवाई जाएंगी, यही सब चीजें हैं। तो ये सब इसी से जुड़े हुए कुछ प्रारूप भी यहां पर देखने को मिल रहे हैं। एक और प्रारूप है जिले में महिला बालिकाओं के संबंध में सर्वे जो कराया जाएगा उसके बारे में है। तो सर्वे होगा, बालिकाओं की संख्या दस से अठारह वर्ष की कितनी है, महिलाओं की संख्या अठारह से चौबीस साल में कितनी है, महिलाओं की संख्या चौबीस से पचास वालों की कितनी है, महिलाओं की संख्या पचास वर्ष से अधिक वालों की कितनी है, कुल संख्या भरी जाएंगी और कितनी महिलाएं बालिकाओं के बैंक खाते भी उपलब्ध हैं, कितनों के नहीं है, बैंक खाते उपलब्ध नहीं है उनकी संख्या, बैंक खाते जो आधार कार्ड से जो भी भुगतान भुगतान उनकी सब प्रक्रिया, ये सब यानी देखा जाएगा। तो एक ये मैटर जो है मध्य प्रदेश में सामने आ रहा है। साथ ही बात करें अगली जानकारी की, संगीता देवी बहन है, गाजीपुर से आती हैं, आदेश एक आया है आर्याका वगैरह अखौरी जिला अधिकारी गाजीपुर की, उनका ही एक ये लेटर है। विषय था कि बाल विकास विभाग में आपूर्ति जो ड्राई राशन है उसका वितरण हेतु केंद्रवार नामांकित अधिकारी कर्मचारियों की उपस्थिति में खाद्यान्न वितरण कराया जाए, जिसके बारे में है। लिखा गया कि उक्त ड्राई राशन वितरण व्यवस्था में परिवर्तन करते हुए यह आदेशित किया जाता है कि परियोजना कार्यालय में ड्राई राशन प्राप्ति के पश्चात आंगनबाड़ी केंद्र पर नियमानुसार स्वयं सहायता समूह के माध्यम से आंगनबाड़ी केंद्र तक ड्राई राशन प्राप्त करा दिया जाए तथा इस माह की विवरण की नियत तिथि वेजसंडी यानी ग्राम स्वास्थ्य स्वच्छता एवं पोषण दिवस जो कि आगामी चौदह से सोलह फरवरी दो हज़ार तेईस को प्रस्तावित है, इन्हीं तिथियों में शत प्रतिशत वितरण कराना सुनिश्चित करें। इस हेतु नेफेड द्वारा समस्त विकास खंडों में आपूर्तित संपूर्ण सामग्री को ग्राम में स्थित सरकारी भवन जैसे कि पंचायत भवन, आंगनबाड़ी भवन, प्राथमिक विद्यालय के परिसर, ग्राम प्रधान, शिक्षा मित्रों की उपस्थिति, इनमें माह दिसंबर दो हज़ार बाईस का ड्राई राशन वितरण कराना सुनिश्चित करें। तो आप देख सकते हैं कि यहां पर जो पोषाहार का वितरण है वो चौदह से सोलह फरवरी के बीच में कराने के लिए बोला जा रहा है। अब ये सारी चीजें इसी को लेकर के एक ये लेटर गाजीपुर से जारी हुआ है और आप सबने देखा है। अब इधर बात करें एक और लेटर की, तो यहां पर एक लेटर सौंपा गया है सचिव बाल विकास विभाग उत्तर प्रदेश लखनऊ के लिए निदेशक महोदय को भी एक लेटर दिया गया है, जिसमें लिखा गया है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ती सहायिका को उच्चतम न्यायालय के आदेश दिनांक 25/4/2022 का लाभ प्रदान करने के लिए ग्रेचुटी तथा रेगुलर लंबी सेवा को देखते हुए सेवा निवृत्त पेंशन का लाभ देने के साथ ही मिनिमम वेजेस एक्ट के अनुसार न्यूनतम धनराशि रुपया अठारह हजार बेसिक मासिक मानदेय के साथ वार्षिक महंगाई भत्ता दिए जाने के संबंध में लेटर लिख करके भेजा गया। अब इसमें अगर आप ध्यानपूर्वक देखें तो कुछ यहां पर निम्नमत बहनों ने निवेदन किए हैं। अब निवेदन में पहला निवेदन है कि राज्य सरकार केंद्र द्वारा निर्धारित सेवानिवृत्ति की अधिकतम सीमा पैंसठ वर्ष कर सकता है, यह विभाग के अधिकार क्षेत्र में है, जबकि वर्ष 2012 के पूर्व मेडिकल फिटनेस के आधार पर आंगनबाड़ी कार्यकर्ती ने 70 वर्ष की आयु तक सेवा प्रदान की है। तो आप देख सकते हैं यहां पर इसके बारे में बोला गया। आंगनबाड़ी की सेवाएं वर्तमान में अंशकालिक न होकर के पूर्णकालिक की गई हैं तथा नियमित लोक सेवकों के अधिक आंगनबाड़ी कार्यकर्ती को कार्य करना पड़ता है। उन्हें अन्य लोक सेवकों की तरह शीतकालीन और आप देख सकते हैं यहां पर ग्रीष्मकालीन अन्य सार्वजनिक त्योहारों का अवकाश प्राप्त नहीं होता। उन्हें पूरे साल में मात्र रविवारी अवकाश और चार त्योहारी अवकाश तथा तीज, करवा चौथ, भैया दूज और आपका हलछठ छुट्टी ये सब मिलती है। कोविड नाइन्टीन के संक्रमण के समय सभी दफ्तर बंद थे, हम लोग निरंतर काम पर थे, इनमें भी कुछ की डेथ भी हो गई थी, आप सबने ऑल इंडिया के माध्यम से जाना भी था। अब ऐसे में और आगे उन्होंने लिखा, खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 में आंगनबाड़ी केंद्र को वर्ष में 300 दिन न्यूनतम आंगनबाड़ी केंद्र संचालन वगैरह किया जाना अनिवार्य किया गया। इस प्रकार पूर्व में एक माह के अंदर न्यूनतम 21 दिन आंगनबाड़ी को चलाने की व्यवस्था को बदल करके अब महीने में न्यूनतम 25 दिन अनिवार्य कर दिया गया। महीने महीने में चार रविवार, कभी भी पांच रविवार भी पड़ते हैं। इस प्रकार रविवार को छोड़कर आंगनबाड़ी सहायिकाओं को प्रतिदिन आंगनबाड़ी केंद्र का संचालन करना अनिवार्य किया गया। उसके पश्चात गृह भ्रमण करना, उनकी गतिविधियों का पोषण ट्रैकर पर अपलोड करना, जिसमें दो से तीन घंटे आंगनबाड़ी केंद्र के संचालन में लगाए गए चार घंटों के अतिरिक्त होता है। इसके पश्चात दो घंटे रिकॉर्ड मेंटेन करने, पोषण ट्रैकर पर लाभार्थी के वजन, पोषण विवरण, दैनिक गतिविधियां, गृह भ्रमण करना, सामुदायिक आधारित गतिविधियों को भरा जाता है। इस प्रकार प्रत्येक आंगनबाड़ी कार्यकर्ता प्रत्येक दिन रविवार को छोड़ करके नौ घंटे काम करती हैं। शिक्षा का अधिकार अधिनियम जो है आरटीई एक्ट 2013 की धारा 11 के अधीन नई शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत ईसीसीई पाठ्यक्रम में सरकारी अध्यापक के साथ आंगनबाड़ी कार्यकर्ती को भी प्री प्राइमरी शिक्षक के लिए प्रशिक्षित किया गया। इस प्रकार प्राइमरी में आने से पूर्व बच्चों को शिक्षा की नींव रखने में आंगनबाड़ी कार्यकर्ती अध्यापकों के रूप में कार्य कर रही हैं। आंगनबाड़ी कार्यकर्ती सहायिका राज्य सरकार के अधीन केंद्र की नीतियों का क्रियान्वयन कर रही हैं। आंगनबाड़ी केंद्र को महिलाओं और बाल विकास मंत्रालय द्वारा गजट नोटिफिकेशन दिनांक चौदह दो दो हजार सत्रह के माध्यम से राज्य के स्थायी संस्था के रूप में अधिसूचित किया जा चुका है। इस प्रकार आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों की सेवा अब पार्ट टाइम अथवा अंशकालिक न होकर के पूर्णकालिक हो गई है। इनकी न्यूनतम शैक्षिक योग्यता सरकार द्वारा दसवीं से बढ़ाकर के टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट अनिवार्यता कर दी गई है। माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिनांक पच्चीस चार बाईस को यहां पर आप देख सकते हैं एक ये आंगनबाड़ी कार्यकर्ती की सेवाओं को राज्य के प्रति दी जाने वाली लंबी सेवाओं को देखते हुए इन्हें पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट उन्नीस की धारा दो, जिसके अंतर्गत सेवायोजित माना गया और आंगनबाड़ी कार्यकर्ती सहायिकाओं को उक्त अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अनुसार ग्रेजुटी का लाभ दिए जाने का निर्माण किया जो दिया गया। माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा आंगनबाड़ी कार्यकर्ती के मानदेय को भी अत्यंत अल्प और न्यूनतम मजदूरी वेजेस से भी कम बताया गया। निर्णय के साथ ही अमीरी बी का जो है केस यहां पर देख सकते हैं निष्प्रभावी हो गया, जैसा कि सुप्रीम कोर्ट ने फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 आरटीई एक्ट के दायरे में आंगनबाड़ी सेवाओं के आने के कारण तब से तब की बदली हुई परिस्थितियों के दृष्टिगत आंगनबाड़ी कार्यकर्ती अब राज्य की परिभाषित सेवाओं में आती हैं। उनका क्रमशः नियामक नियोक्ता भारत सरकार और राज्य सरकार ही है। इस तरह से आप देख सकते हैं ये सभी मांगों को लेकर के लेटर यूपी से भेजा गया। और भी कुछ मांग है हमारे देश के तमिलनाडु में अधिकतम मानदेय आंगनबाड़ी कार्यकर्ती रुपया लिखा गया है चौबीस हजार दो सौ पाती हैं, सहायिकाएं बारह हजार पांच सौ पाती हैं, मिनी अठारह हजार रुपया पाती हैं। वहीं गुजरात राज्य में आंगनबाड़ी मानदेय दस हजार और सहायिका पांच हजार पांच सौ, पंजाब में आंगनबाड़ी रुपया नौ हजार पांच सौ, सहायिकाएं पांच हजार एक सौ प्रतिवर्ष रुपया इतना और पांच सौ का महंगाई भत्ता भी दिया जाता है। वहीं उत्तर प्रदेश में आंगनबाड़ी कार्यकर्ती को छह हजार मासिक और सहायिका को मात्र तीन हजार रुपया लाभ दिया जाता है। कार्यकर्ती जो है स्किल्ड, प्रशिक्षित और पोषण के संबंध में पोषण ट्रैकर और स्टेडियोमीटर, इन्फेंटोमीटर और वृद्धि निगरानी और गंभीर कुपोषण युक्त बच्चों को संदर्भित करने जैसे विशिष्ट स्पेशलिस्ट सेवा का काम करती हैं। ऐसे में रुपया अठारह हजार से कम मानदेय यानी मिनिमम जो वेजेस एक्ट है उसका खुला उल्लंघन है। तो यहां पर आपसे अनुरोध है कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय के उक्त आदेश दिनांक पच्चीस चार बाईस के अनुपालन में आंगनबाड़ी कार्यकर्ती की सेवा को ग्रेजुटी तथा पेंशन के लाभ से जोड़ते हुए सरकार के मिनिमम वेजेस एक्ट के अनुसार आंगनबाड़ी कार्यकर्ती का मानदेय कम से कम अठारह हजार प्रति माह कराने और वार्षिक भत्ता अनुमन्य कराने की कृपा करें। सुनीता त्रिपाठी हैं, आंगनबाड़ी कार्यकर्ती हैं और भी काफी बहनें हैं जिन्होंने अपना ये एक मांग पत्र टाइप का टाइप करके विभाग को भेजा है। अब ऐसे में दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं रखते हैं और अगले वीडियो में आप सबको फिर मिलते हैं। धन्यवाद।